आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hero HF deluxe के बारे में, जो कि ब्रांड ने इसका 2023 वेरिएंट लॉन्च कर दिया है, जिसमें कि ब्रांड ने गाड़ी में बहुत सारे मॉडल वगैरह लॉन्च किए हैं। तो आज इस वीडियो में हम इस गाड़ी के बारे में फुल review करने वाले हैं। गाड़ी में आपको कौन-कौन से मॉडल मिल जाते हैं, गाड़ी में क्या मिलता है और क्या नहीं मिलता है, मतलब क्या-क्या मिलना चाहिए, सब के बारे में इस वीडियो में एक एक करके बात कर लेते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी के लुक के बारे में। तो इसका भाई जो डिज़ाइन है, ब्रांड ने डिज़ाइन में कोई भी चेंजेस नहीं किए हैं, लेकिन भाई गाड़ी का जो कलर है, जो ग्राफिक है, वो आपको काफ़ी ज़्यादा चेंज लग रहा होगा। ब्रांड ने जो है भाई गाड़ी में बिल्कुल ही नया कलर इंट्रोड्यूस किया है, जो कि आप देख सकते हैं। ये है इस गाड़ी का गोल्ड कलर, जिसमें कि भाई गाड़ी का जो ग्राफिक है उसमें आपको टचअप मिलेगा गोल्ड का, साथ ही भाई आपको मिलेगा टचअप रेड कलर का भी, लेकिन जो रेड कलर है वो भी आपको हल-, हल्का सा गोल्डिश मिल जाएगा, जिससे कि भाई गाड़ी जो है सामने से काफ़ी अच्छी लग रही है। भाई वीडियो में आपको ये गाड़ी शायद अच्छी ना लग रही हो, लेकिन भाई सामने से गाड़ी आपको अच्छी ही लगेगी। इसका भाई जो वाइजर है वहाँ पे आपको मिलेगा hero का थ्री डी लोगो, भाई वहाँ आपको मिलेगा ग्राफिक वाइजर पे, जो कि होगा गोल्ड कलर के साथ आपको मिलेगा रेड का भी टचअप। इसका भाई जो टैंक है वहाँ पे आपको मिलेगा ग्राफिक hero का, जो कि स्टिकर में है। बाकी भाई वहाँ पे आपको मिल जाएंगे ग्राफिक, जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इसका भाई जो साइड का पैनल है वहाँ मिल जाएगा ग्राफिक आपको hf deluxe का। बाकी भाई गाड़ी तो आप देख ही रहे कि गाड़ी आपको कैसी मिल जाती है ओवरऑल, इन सब के बारे में बात नहीं करते हैं। इसका भाई जो कंसोल है वो अभी आपको मिल जाता है फुली एनालॉग, लेकिन भाई आपको आने वाले कुछ दिनों में गाड़ी में जो है मिल जाएगा फुली डिजिटल मीटर कंसोल। भाई जो कंसोल आपको मिलता है hero की जो स्प्लेंडर प्लस है उसमें आपको जो कंसोल मिलता है एक्सटेक वाला, वही कंसोल आपको मिलेगा hero की hf deluxe में। बाकी जो भाई ब्रांड ने गाड़ी में काफ़ी सारे वेरिएंट लॉन्च किए हैं भाई, जैसे कि आपको मिल जाएगा सेल्फ प्लस किक प्लस और थ्री एस भाई, एक आपको मिलेगा सिर्फ किक स्टार्ट के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा सस्ता है। और भाई इसमें आपको मिल जाता है ऑप्शन जो कि मिलता है स्पोक व्हील के साथ भी। तो भाई ऐसे कुछ वेरिएंट मिल जाते हैं, लेकिन भाई कुछ दिनों में गाड़ी में आपको एक और नया वेरिएंट देखने को मिलेगा, जो कि होगा गाड़ी में आपको मिल जाएगी फ्रंट में डिस्क। जी हाँ भाई, डिस्क को लेकर बहुत ज़्यादा न्यूज़ आती रहती है कि गाड़ी में जो है डिस्क आने वाला है, आने वाला है एबीएस। तो भाई ये अपडेट शोरूम से भी आ रही है कि जो hero की hf deluxe है इसमें आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा, लेकिन भाई जो एबीएस है इसका कोई भी कंफर्म नहीं है। तो भाई आप लोग चाहो तो इसका जो वेरिएंट है नया वाला डिस्क वाला, उसका आप लोग वेट कर सकते हो। और भाई गाड़ी की जो फेयरिंग है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी चेंज जब गाड़ी का आएगा बिल्कुल ही नया वेरिएंट। जैसे कि भाई गाड़ी का जो लाइट है वो आपको मिल जाएगा फुली एलईडी का, लेकिन जो टेल लाइट है, जो इंडिकेटर है ये तो आपको सेम मिलेगा भाई। जो टैंक है वहाँ पे आपको काउल वगैरह देखने को मिल सकता है, ये उम्मीद लगा सकते हैं आप लोग। गाड़ी का भाई जो इंजन है वो आपको मिल जाता है 97.2 सीसी का, जो कि भाई ये गाड़ी आपको दे देती है 8.5 का टॉर्क। और इसका भाई जो पावर है वो आपको मिलता है 5.9 किलो वाट का, जिससे कि भाई गाड़ी आपको अच्छा खासा माइलेज तो साथ में देती ही है। भाई गाड़ी में आपको मिलता है single cylinder four speed gear box. तो भाई गाड़ी का जो इंजन है ये बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। और इसका भाई जो प्राइस है, सबसे सस्ता भाई वेरिएंट ये आपको मिल जाता है साठ हज़ार चार सौ रुपये का एक्स शोरूम। और इसका भाई जो वेरिएंट है टॉप वाला वो आता है छाछठ हज़ार आठ सौ रुपये का एक्स शोरूम। तो भाई गाड़ी में आपको अभी मिल जाते हैं टोटल चार वेरिएंट भाई, जाकर आप शोरूम पर विजिट कर सकते हैं, वरना भाई नीचे मैं आपको शोरूम का कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस दे दे रहा हूँ, आप लोग कॉल करके गाड़ी की सारी इंक्वायरी कर सकते हैं। तो भाई जो वीडियो है ना इसे आप कर दो लाइक, और भाई जो चैनल है साथ ही आप इसे भी कर लो सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। भाई वेट कर लो गाड़ी का जो आने वाली है, मेरी मानो।